Hello student, welcome back to my channel आयथर और Neha Kashyap minus W one F P पे आप सभी का स्वागत है। बच्चों का, बड़ों का, वृद्धों का, खासतौर पे स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स का। तो आज हम करने वाले हैं अध्याय एक, भोजन के घटक, अभ्यास, प्रश्न उत्तर, हिंदी मीडियम विज्ञान एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर है क्लास सिक्स के लिए पाठ्य पुस्तक। तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं तो हमारे साथ कंटिन्यू बने रहिएगा। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कर दीजिएगा। ऐसे ही न्यू न्यू वीडियो के लिए, स्टडी वीडियो के लिए एंड वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हमारे भोजन में प्रमुख पोषक तत्वों के नाम बताइए। तो आंसर है हमारे भोजन में प्रमुख पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित के नाम बताइए पोषक तत्व जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं। तो है कार्बोहाइड्रेट। वह पोषक तत्व जो हमारे शरीर की वृद्धि और रखरखाव के लिए आवश्यक है प्रोटीन। अच्छी दृष्टि बनाए रखने के लिए आवश्यक विटामिन कौन सा है? तो विटामिन ए। और एक खनिज जो हमारी हड्डियों को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक है वो होता है कैल्शियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे दो खाद्य पदार्थों के नाम बताइए जिनमें से प्र, प्रत्येक प्रचुर मात्रा में, जैसे वसा, वसा होता है घी मक्खन, स्टार्च होता है कच्चे आलू चावल में, आहार फाइबर पालक गोभी गाजर भिंडी, प्रोटीन होता है दूध अंडा मछली मांस दाल। कोई दो दो बता सकते हैं, हमने यहाँ पे आपको ज़्यादा ऑप्शन दे दिए, आप कुछ दो कोई दो दो बता सकते हैं सिर्फ सी और डी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे दो जो कथन सही है उन पर सही का निशान लगाइए, बिल्कुल गलत है उन्हें काट दे, मतलब गलत का निशान लगा दे। अकेले चावल खाकर हम अपने शरीर की पोषण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं, गलत। और संतुलित आहार खाने से कमी से होने वाली बीमारियों को रोका जा सकता है, तो सही। शरीर के लिए संतुलन आहार, संतुलित आहार में विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ शामिल होने चाहिए, सही। अकेले मांस ही शरीर को सभी पोषक तत्व प्रदान करने के लिए पर्याप्त है, गलत। Next question, dash vitamin D की कमी के कारण होता है, तो इसका आंसर है रैक्टस। डैश की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है, विटामिन बी। और विटामिन सी की कमी से नामक रोग होता है स्कर्वी। रतौंधी हमारे शरीर में डैश की कमी के कारण होता है, तो इसका आंसर है विटामिन ए। स्टूडेंट्स, अब हम करने वाले क्लास सिक्स विज्ञान अध्याय एक के लिए अतिरिक्त प्रश्न। कक्षा छः विज्ञान अध्याय एक अति लघु उत्तरीय प्रश्न। क्या सभी भोजन में समान खाद्य पदार्थ शामिल है? नहीं, सभी भोजनों में समान खाद्य पदार्थ शामिल नहीं होते हैं। नेक्स्ट, एक भोजन में अलग अलग खाद्य पदार्थ क्यों होने चाहिए? भोजन में अलग अलग खाद्य पदार्थ होने चाहिए क्योंकि हमारे शरीर को ठीक से काम करने के लिए विभिन्न प्रकार के पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। और ये कुछ क्वेश्चन बेटा नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या सभी खाद्य पदार्थों में सभी पोषक तत्व होते हैं? नहीं, सभी खाद्य पदार्थों में हमारे शरीर के आवश्यक पोषक तत्व नहीं होते हैं। फोर्थ क्वेश्चन, हमारे भोजन में पाए जाने वाले दो मुख्य प्रकार के कार्बोहाइड्रेट के नाम बताइए। तो आंसर है स्टार्च और चीनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बोहाइड्रेट क्या है? कार्बन डाई, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के यौगिक जो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। सिक्स क्वेश्चन, जब आयोडीन घोल की दो या दो से अधिक बूंदें स्टार्च पदार्थ पर गिरती हैं तो क्या होता है? तो इसका आंसर है पदार्थ का रंग नीला काला हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई खाद्य पदार्थ आयोडीन के साथ नीला काला रंग देता है तो भोजन में कौन सा पोषक तत्व मौजूद होता है? Answer starch. दो खाद्य पदार्थों के नाम बताइए जो कार्बोहाइड्रेट प्रदान करते हैं। तो इसका आंसर है आलू, चावल, गेहूँ, मक्का, चीनी। नाइन्थ क्वेश्चन, कागज पर तेलीय धब्बे द्वारा दर्शाए गए खाद्य पोषक तत्वों के नाम बताइए। तो उत्तर है कागज पर तेलीय धब्बा वसा की उपस्थिति को दर्शाता है, जिसमें फैट होता है या तेल जैसी जो चीज़ें होती हैं वो दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा प्रदान करने वाले दो पोषक तत्वों के नाम बताइए। उत्तर कार्बोहाइड्रेट और वसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस पोषक तत्व का नाम बताइए जो क्षतिग्रस्त शरीर कोशिकाओं की मरम्मत में मदद करता है। उत्तर प्रोटीन। ट्वेल्व, दो पोषक तत्वों के नाम बताइए जो शरीर को बीमारियों से बचाते हैं। उत्तर विटामिन और खनिज। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो पादप खाद्य पदार्थों के नाम बताइए जो प्रोटीन प्रदान करते हैं। उत्तर दाल, सोयाबीन। पशुओं द्वारा प्रदान किए जाने वाले प्रोटीन के दो स्रोतों के नाम बताइए। उत्तर दूध और अंडे। तो बेटा कॉपी में नोट जरूर कर लीजिएगा, ऐसे क्वेश्चंस एक्स्ट्रा क्वेश्चन पेपर में जरूर आते हैं। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कमेंट भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के भोजन को शरीर निर्माण भोजन कहा जाता है? उत्तर प्रोटीन युक्त भोजन को शरीर निर्माण भोजन कहा जाता है। सिक्सटीन, दो खाद्य पदार्थों के नाम बताइए जो वसा प्रदान करते हैं। वसा मतलब जिनसे तेल जैसा फील होता है, तो तेल और घी होता है, ऑयली ऑयली जो होती है वो हमारे वसा प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभिन्न प्रकार के विटामिनों के नाम बताइए। तो विटामिन विभिन्न प्रकार विभिन्न प्रकार के होते हैं, vitamin A, vitamin B complex, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K.
तो बेटा ये सभी तरीके के विटामिन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस विटामिन का नाम बताइए जो विटामिनों के एक समूह को प्रतिनिधित्व करता है। उत्तर, vitamin B complex. Nineteen, vitamin A के दो स्रोतों के नाम बताइए। आंसर, मछली का तेल और दूध। तो इनसे हमें क्या मिलता है? विटामिन ए मिलता है, मछली के तेल से और दूध से। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन बी के दो स्रोत के नाम बताइए। विटामिन बी किससे मिलता है? तो लीवर और बीन्स। विटामिन सी के दो स्रोतों के नाम बताइए। तो संतरा और नींबू। संतरे में विटामिन सी होता है और आंवले में विटामिन सी होता है। तो आंसर है संतरा और नींबू। विटामिन डी के दो स्रोतों के नाम बताइए। मछली और मक्खन, जिनसे विटामिन डी मिलता है, तो वो चीज़ है मछली और मक्खन। और रूघेज क्या है? पौधों के रेशों से युक्त भोजन जिसे निश्चित रूप से आहारीय रेशे के रूप में भी जाना जाता है, तो रूघेज कहलाता है। यहाँ पे बेटा समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, नहीं समझ में आया तो प्लीज़ पूछ लीजिएगा। रुघेज का मुख्य कार्य क्या है? रुघेज का मुख्य कार्य हमारे शरीर को अपाच्य भोजन से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, कुछ खाद्य पदार्थों के नाम बताइए जो मोटा चारा प्रदान करते हैं। साबुत अनाज, ताले ताले फल और सब्जियां मोटे चारे के मुख्य स्रोत हैं। तो बेटा ये थे हमारे कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन एंड अभ्यास के और एक्स्ट्रा क्वेश्चन दोनों हो गए। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी न्यू न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।